दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं बहुत ही बेहतरीन प्लान के, जैसा कि आपने स्क्रीन पर देखा होगा, इसी मॉडल को डिस्कस करेंगे। इसका टोटल साइज़ है चौबीस बाई पैंतीस फीट। चौबीस बाई पैंतीस में पूरा हाउस क्रिएट किया है। हमारा अगर आपने थंबनेल देखा होगा तो बहुत ही मॉडर्न और बेहतरीन डिज़ाइन मैंने दिया है फ्रंट एलिवेशन। तो उसी को आज डिस्कस करने वाले हैं। ये थ्री साइड क्लोज्ड है, फ्रंट में ओपन है और यहाँ पर मैं पूरा इसका ग्राउंड फ्लोर, फ़र्स्ट और सेकंड फ्लोर डिस्कस करने वाला हूँ बारी बारी से। तो बने आप इस वीडियो में लगातार। मैं हूँ पवन ठाकुर और आप देख रहे हैं अपना चैनल small house plan. अगर आपने अभी तक small house plan को सब्सक्राइब नहीं किया, जरूर कर लें, साथ साथ बेल आइकन दबाएं, इससे मेरे आने वाले सभी वीडियो आप लगातार देख सकें। दोस्तों, small house plan पर आपको लगातार अपडेटेड वीडियो मिलते रहते हैं, आपके अकॉर्डिंग आप जो भी चाहते हैं वैसे ही वीडियो आपको मिलते हैं, तो आपको इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना चाहिए। और साथ साथ दोस्तों, मैंने एक पेड सर्विस स्टार्ट की है, अगर आपने हमारी पेड सर्विस का इस्तेमाल नहीं किया है ज़रूर कर लें। वहाँ पर मैं आपको साइज़ के अकॉर्डिंग आपको चार्ज बताता हूँ और फिफ्टी परसेंट पेमेंट एडवांस लेता हूँ, लेकिन पेमेंट आप तभी करें जब आप हमसे बात कर लें, अन्यथा आप किसी अन्य व्यक्ति को पेमेंट बिल्कुल ना करें। और आप निश्चिंत होकर फिफ्टी परसेंट पेमेंट एडवांस कर सकते हैं, क्योंकि जब आप पेमेंट करें तभी हम प्लानिंग स्टार्ट करते हैं और आपका घर डिज़ाइन करवाते हैं। तो चलो आज का मॉडल है जो उसे डिस्कस कर लेते हैं। तो सबसे पहले फ्रंट एलिवेशन की बात करें, इसको जूम करके मैं दिखा देता हूँ। ये दोस्तों इसका फ्रंट एलिवेशन है। इस घर की राउंड कलर का जो आप देख रहे होंगे दोस्तों, ये राउंड कलर का वॉल टाइप का देख रहे हैं, ये डिजाइनिंग का पार्ट है, यही आपके घर को एक बेहतरीन सा लुक और देता है। और ये फ्रंट में अगर हम बात करें तो जैसे आप स्लोप से ऊपर जाते हैं तो दो पिलर मिल जाते हैं आपको, ये देखिएगा। और उसके बाद ऊपर वॉल है, इसके ऊपर आपका राउंड कलर का वॉल है, इसके बाद आपका मेन वॉल है जिसमें आपका बाउंड्री चारों तरफ व्हाइट कलर का मैंने दिया है। तो ग्राउंड फ्लोर की बात करें तो ये इसका दोस्तों ग्राउंड फ्लोर अब आपको स्पष्ट समझ में आएगा। यहाँ से आप एंट्री करेंगे, बगल में आपको सीढ़ियाँ भी दी है मैंने, और ये आपके पिलर हैं, दो पिलर हैं। और इसके बाद ये राउंड कलर का वॉल है, इसके ऊपर एक वॉल है, फिर से वॉल है। ये पूरा आप एंट्री पॉइंट है, ये देखिएगा लगभग छः फीट की जगह है, आप एंट्री करेंगे। अब जैसे एंट्री करते हो, मैंने यहाँ पर डोर नहीं दिया है फ्रंट में। अगर आप इसे डोर देना चाहते हैं तो आपका पूरा सेपरेट हो जाएगा अंदर पूरा। आप इसे यहाँ डोर लगा लेंगे, अगर बीच में इन दोनों कमरों के बीच में अगर आपको ऐसा डोर एक लगा देंगे तो पूरा बंद हो जाएगा अंदर। और बंद होने के बाद आपको यहाँ पर आप मिल जाते हैं, आपको आ जाते हैं आंगन में। आप देखिएगा इस आंगन में सबसे पहले अगर हम बात करें तो ये आपको एक गेस्ट रूम मिल जाता है। गेस्ट रूम में डोर दिया है, फ्रंट में किचन दिया है जिसे वेंटिलेशन होता रहे प्रॉपर तरीके से, विंडो भी मैंने दी है और ये डोर है। इसके बाद जैसे आप आगे बढ़ते हैं आपको मिल जाती है स्टेयर्स। स्टेयर्स के माध्यम से आए आप जाएंगे ऊपर, उसी के नीचे और साइड में दोनों को कंबाइंड करता हुआ मैंने लेट एंड बाथ कंबाइंड बनाया है। अगर आप सेपरेट एक बाथरूम बनाना चाहते हो यहाँ बना सकते हैं। किचन आपका ये हो गया है। कॉर्नर पर दो विंडो मिल जाते हैं और यहाँ पर आपको स्पेस मैंने यहाँ कुछ भी नहीं डिजाइन किया है क्योंकि वेंटिलेशन की प्रॉब्लम हो जाती है, इसलिए मैंने विंडो दिया है। गैलरी से डायरेक्ट आपका हवा आएगा और इस दोनों कॉर्नर वाले आपके जो भी रूम है उसको वेंटिलेट करेगा। साथ साथ टॉयलेट और बाथरूम स्टेयर्स के नीचे और साइड में, और सबसे फ्रंट में आपका किचन, फ्रंट में गेस्ट रूम, और ये पूरा आपका चौबीस बाई पैंतीस में हाउस प्लान क्रिएट होकर आ जाता है। फ्रंट एलिवेशन मैंने ऑलरेडी पहले आपको बता दिया। फ्रंट में दो जो एक पहला गेस्ट रूम है उसके लिए विंडो है और साइड में जो किचन है उसके लिए विंडो है। तो आपका प्रॉपर तरीके से वेंटिलेशन भी यहाँ पर होता रहता है।
अब हम बात करते हैं इसके फर्स्ट फ्लोर की। तो ये इसका फर्स्ट फ्लोर है दोस्तों। आप जैसे आएंगे सारी चीज़ सेम है, बस बाउंड्री मैंने जो छज्जा दिया है लगभग ढाई फीट का, उसके तरफ चारों तरफ बाउंड्री दे दी है। और ये सेम टू सेम जो ग्राउंड फ्लोर था वही पूरी डिजाइनिंग और वही आपका अंदर का पोर्शन का भी डिजाइनिंग मैंने दिया है। देखिए वही गेस्ट रूम, किचन, आपका दोनों बेडरूम, लेटरिन बाथ, साथ साथ स्टोर रूम। तो ये आपका फर्स्ट फ्लोर का डिजाइनिंग का पार्ट मैंने आपको डिस्कस किया ये पूरा। अब हम लास्ट फ्लोर की बात करें तो लास्ट फ्लोर पे दोस्तों चारों तरफ बाउंड्री दे दी और भी कुछ नहीं दी है। तो ये एक बेहतरीन सा लुक और बेहतरीन सा मॉडल आपका क्रिएट होकर आ जाता है चौबीस बाई पैंतीस फीट में। तो ये मॉडल आपको कैसा लगा हमें कमेंट करके बताएं, साथ साथ वीडियो को लाइक से जरूर करें। अगर आपका कोई भी डाउट है तो हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं। जैसा कि मैंने आपको अनाउंस किया, आप हमारी पेड सर्विस का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। नंबर आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, व्हाट्सअप नंबर है, आप हमें वहाँ पर कॉन्टैक्ट करें। आपके अकॉर्डिंग जो भी घर होगा क्रिएट किया जाएगा। मैं आपसे बात करूँगा। फिफ्टी परसेंट पेमेंट एडवांस होता है, तभी आपकी प्लानिंग वगैरह स्टार्ट की जाती है। तो आपको इसका विशेष ध्यान रखना है कि पेमेंट आप तभी करना है जब आपसे हमसे बात हो जाए। और अगर आप ये भी बहुत से लोग कस्टमर आते हैं केवल इंक्वायरी करके चले जाते हैं, तो इंक्वायरी के लिए बिल्कुल कॉल ना करें। और जब आप डिसाइड कर लें कि मुझे हाउस क्रिएट कराना है तभी आप हमें कांटेक्ट करें, क्योंकि आपका भी समय बर्बाद होता है और हमारा भी। तो इन चीज़ों से बचें और साथ साथ जो भी आप चाहेंगे वैसा घर डिज़ाइन किया जाएगा, जैसा भी आप चाहेंगे। आपके दिमाग में है कि मुझे ऐसा घर डिज़ाइन कराना है तो आप उसे उसकी इमेज हमें प्रोवाइड करवा दीजिए, हम बिल्कुल वैसा ही कर देंगे। या आपको कोई भी आइडिया नहीं तो उसका मैं आइडिया देकर आपको हाउस प्लान करूँगा। तो इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करूँगा। वीडियो आपको जैसा भी लगा हो हमें कमेंट करके बताएं, साथ साथ वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। Thanks for watching.